नमस्कार, जय हिंद साथियों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel MRUDHAR ClASSES पर। दोस्तों आज बात करेंगे जय नारायण व्यास विश्वविद्यालय में splimentary वाले फॉर्म start हो गए हैं। जिन भाइयों के पिछली बार splimentary आई थी या बैक आई थी तो उन्हों के फॉर्म अभी start हो गए पूर्व परीक्षा के। तो आप फॉर्म किस प्रकार से भरना है तो उसके बारे में बताएंगे, क्या नोटिफिकेशन है, क्या क्या शर्तें रखी गई, सारी बातचीत करेंगे। उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि आप इस चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि अगला लेटेस्ट वीडियो आप तक मिल सके। तो आज ही दोस्तों हाल ही में जारी किया गया है ग्यारह एक दो हज़ार इक्कीस को, और ये विज्ञप्ति आप देख सकते हैं जय नारायण व्यास विश्वविद्यालय के पाठ्यक्रम वर्ष 2020 के आयोजन पूर्व परीक्षाओं में सम्मिलित होने वाले केवल बीए, बीए ऑनर्स, केवल सब्जेक्टरी सब्जेक्ट बीकॉम, बीएससी और ये बी एलएलबी सभी ये देख सकते हैं आप। अंतिम वर्ष के विद्यार्थी स्वयं पार्टी भूतपूर्व एवं नियमित जिनके अंतिम वर्ष के परीक्षा परिणाम में पूर्व परीक्षा आई है, यानी कि जिन्हों के splimentary आई या बैक आई है, तो उन्हों को सूचित किया जाता है कि विश्वविद्यालय की वर्ष 2020 की पूर्व परीक्षाएं 11 फरवरी 2021 से आरंभ हो रही है, यानी कि 11 तारीख से आपकी परीक्षाएं start हो जाएगी 11 फरवरी से। तो आप तैयारी में लग जाइए और फॉर्म अभी भरे जा रहे हैं तो फॉर्म भर दीजिए। तो आरंभ होने प्रस्तावित है। इस हेतु अभ्यर्थी अपना ऑनलाइन परीक्षा आवेदन पत्र विश्वविद्यालय की वेबसाइट है jnvu education dot in पर दिनांक 12 जनवरी 2021 की शाम से भर सकते हैं। विभिन्न प्रकार के शुल्क के साथ ऑनलाइन आवेदन करने की तिथियां निर्धारित यहां पर की गई है। तो आपको बिना विलंब किए 21 जनवरी तक आप फॉर्म भर सकते हैं, यानी कि आप 12 जनवरी से लेकर के 21 जनवरी तक आप पूर्व परीक्षा एंड splimentary का फॉर्म भर सकते हैं। और पचास रुपये विलंब शुल्क सहित 27 जनवरी 2021 तक आप फीस कटवा सकते हैं। तो परीक्षा शुल्क सालान में अंकित खाते में bank of Baroda, ICICI bank की, राजस्थान की किसी भी जो कोरे बैंकिंग या सीबीएसई शाखा एवं नेट बैंकिंग, डेबिट कार्ड या क्रेडिट कार्ड से आप जमा कर सकते हैं। इनका पैसा जो होता है, फीस होती दो सौ रुपये होगी शायद। आवेदन या आवेदक की प्रिंट प्रति हार्ड कॉपी आवश्यक दस्तावेजों के साथ संबंधित संस्था या महाविद्यालय में परीक्षा शुल्क जमा करवाने के तीन दिवस के भीतर जमा करवाएं।
उसके बाद आवेदन पत्र पर कोई विचार नहीं किया जाएगा। तो आपको कॉलेज की तरफ से भी सूचित किया जाएगा। अगर अभी तक नहीं किया तो आपको, अगर आपके splimentary आई है तो नहीं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। और आपको कॉलेज में जो फॉर्म आप नेट बैंकिंग या कहीं से भी जो फीस भरते हैं उसकी स्लिप दी जाएगी, तो वो उसकी हार्ड कॉपी आपको अपने विश्वविद्यालय में जमा ज़रूर करवानी है, चाहे आपकी प्राइवेट संस्था है या फिर आपकी सरकारी संस्थान है। जिन यहाँ पर नोट में भी सूचना दी गई है कि जिन परीक्षार्थियों ने पूर्व मूल्यांकन हेतु आवेदन किया है वे पुनर्मूल्यांकन परिणाम की प्रतीक्षा किए बिना वर्तमान परिणाम अनुसार अपना परीक्षा आवेदन पत्र प्रस्तुत करें। तो आपको वेट नहीं करना। अगर आपने रीचेकिंग का फॉर्म भरवाया है, रिजर्वेशन का फॉर्म भरवाया है, तो उसको आपको नहीं देखना है कि हमारा रिजल्ट आएगा कि नहीं आएगा। आपको वर्तमान में splimentary आई है तो आपको फॉर्म भरना है, उसके लिए आपको प्रतीक्षा करने की आवश्यकता नहीं है। उपयुक्त उपयुक्त पूर्व परीक्षा में वर्ष 2020 की परीक्षा में सम्मिलित अंतिम वर्ष के छात्र ही आवेदन कर सकेंगे। अंतिम वर्ष के अतिरिक्त अन्य कक्षाओं के छात्र पूर्व परीक्षा हेतु आवेदन नहीं करेंगे। तो यहाँ पर स्पष्ट कर दिया गया कि अगर आपके फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में अगर कोई splimentary है तो उसके लिए आपको फॉर्म नहीं भरना है, सिर्फ आप फाइनल वाले हैं तो ही आप फॉर्म भरें, क्योंकि फाइनल वाले ही एग्ज़ाम करवाए जाएंगे। फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के एग्ज़ाम नहीं होने वाले हैं। तो ये विशेषकर आपको ध्यान रखना, अगर आपके पहले बैक आई हुई है तो वो बाद में फॉर्म भरे जाएंगे। सभी संबद्ध महाविद्यालयों के प्राचार्य महोदय को सूचित किया जाता है कि पूर्व परीक्षाओं आवेदन को ऑनलाइन सत्यापित एवं प्रमाणित करने के 1 फरवरी 2021 तक परीक्षा शाखा में जमा करवाए। यदि आवेदन की हार्ड कॉपी 1 फरवरी 2021 तक जमा नहीं हुई तो उस कारण से परीक्षार्थी परीक्षा से वंचित रहता है, तो उसके लिए परीक्षार्थी स्वयं प्राचार्य जिम्मेवार होंगे। तो ये भी ध्यान रखना है कि विद्यार्थी जो हार्ड कॉपी नहीं जमा करवाता हो तो फिर वो खुद जिम्मेवार होगा। और चौथे पॉइंट में लिखा गया सभी नियमित भूतपूर्व परीक्षार्थी अपने पूर्व परीक्षा आवेदन पत्र की हार्ड कॉपी संबंधित संस्काय विश्वविद्यालय में जमा करवाए तथा स्वयं पाठी परीक्षार्थी अपने पूर्व परीक्षा पत्र की हार्ड कॉपी पूर्व में मुख्य परीक्षा के परीक्षा आवेदन पत्र की हार्ड कॉपी जहाँ जमा करवाई थी उसी संस्था या विश्वविद्यालय में जमा करवानी आपको ज़रूरी है। तो ये निर्देश था दोस्तों। अगर आपकी आसपास में कोई splimentary वाला बंदा है jnvu से तो उसको सूचित करें, उसे ये वीडियो ज़रूर शेयर करें ताकि उसको पता चले और वो 12 जनवरी से लेकर 21 जनवरी तक आवेदन कर सके। और जो बंदा फाइनल ईयर वाला है वही इसके अंदर फॉर्म भर पाएगा। तो आशा करता हूँ ये जानकारी आपको पसंद ज़रूर आई होगी। अगर पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि अगला लेटेस्ट वीडियो आप तक मिल सके। Thank you, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।